नमस्कार, स्वागत है आपका CNEWS Bharat में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। खबर राजधानी लखनऊ से है, जहां जानकीपुरम विस्तार के एकेटीयू यूनिवर्सिटी के पास नगर निगम ने ग्रीन बेल्ट और फुटपाथ से कब्जा हटाने का प्रयास किया, जिस पर दुकानदारों ने विरोध किया, जिससे हंगामा हुआ। एक दुकानदार ने बेलचे से खुद को चोट पहुंचाकर हंगामा शुरू कर दिया। जानकीपुरम विस्तार में एकेटीयू यूनिवर्सिटी के आसपास ग्रीन बेल्ट व फुटपाथ से कब्जा हटाने पहुंचे नगर निगम के दस्ते को गुरुवार को दुकानदारों ने घेर लिया। हंगामा व प्रदर्शन करने लगे। एक दुकानदार ने खुद ही बेलचे से अपना सिर फोड़ लिया और गाली गलौज करने लगा। दस्ते को घिरते देख पुलिस ने लाठीचार्ज कर दिया। इससे भगदड़ मच गई। बाद में नगर निगम के दस्ते ने यहां से डेढ़ सौ से ज्यादा झोपड़ियां हटाई। इससे ग्रीन बेल्ट व फुटपाथ खाली हो गया। जानकीपुरम विस्तार में एकेटीयू के आसपास मुलायम चौराहा, अर्जुन चौराहा, भिटौली क्रॉसिंग तक बड़े पैमाने पर लोगों ने झोपड़ियां बना रखी हैं। पूरा ग्रीन बेल्ट व फुटपाथ इनके कब्जे में है। इनमें बांग्लादेशी व असम के भी लोग हैं। कई बार इन्हें हटाने का प्रयास किया गया, लेकिन ये कभी पेट्रोल डालकर आग लगाने की धमकी देते थे तो कभी हमला करते थे। कर अधीक्षक बनारसी दास के नेतृत्व में एक बार फिर नगर निगम का दस्ता पहुंचा तो देखते ही ये लोग एकजुट हो गए और घेर लिया। लोग कब्जे नहीं हटाने दे रहे थे, इसको लेकर विवाद होने लगा। इस बीच एक व्यक्ति हाथ में बेलचा लेकर अपने पेट में घुसाने की धमकी देने लगा। फिर वह बेलचा से गुमटी तोड़ने लगा, गाली गलौज करने लगा, अपने सिर पर बेलचा मारने लगा। इससे उसके सिर पर चोट लगी और खून बहने लगा। उसकी पत्नी के अलावा अन्य कब्जेदारों ने भी हंगामा शुरू कर दिया। इससे विवाद बढ़ गया। मारपीट व हाथापाई की नौबत आ गई। ये देख पुलिस को लाठियां चलानी पड़ी। कुछ लोगों को पीटा तो भगदड़ मच गई। हंगामा करने वाले दो लोगों को पुलिस पकड़कर जानकीपुरम थाने ले गई। पुलिस के सख्त रुख अपनाने के बाद नगर निगम ने कब्जे हटाना शुरू कर दिया। एक एक कर ग्रीन बेल्ट पर बनी डेढ़ सौ से ज्यादा झोपड़ियां तोड़ दी गई। गाड़ियों पर उनका सामान लदवा दिया गया। लखनऊ से cnews संवाददाता रितेश श्रीवास्तव की रिपोर्ट। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए Cnews Bharat.